ग्वालियर जिले में मोहना थाना क्षेत्र के दोरार गाउं में बिती रात एक दबंग दोरा आदिवासी मा बेटी पर फारिंग करने का मामला सामने आया है। के मताबिक विश्णु शर्मा नामा की युवक ने अपने साथियों के साथ मिलकर मा बेटी पर हमला किया है। रज्जवाई नामा की आदिवासी महिला रहती है। रज्जवाई और उनकी मा दोनों साथ में रहती है। रात्री में रज्जवाई के एक विश्णु शर्मा ट्रक चालक है। उनके साथ लिविन रिलेशन में पिछले दो-तीन साल से रह रही है। तो कुछ दिन पूर से रज्जवाई और विश्णु शर्मा के बीच में विश्णु को चुकी इनके चरित्र पर डाउट है किसी अन्न वेक्ती से इनके संबंद होगा है। इस बात पर दोनों में मद्वेट चल लए थे और इसी बात पर जो रात को तीन बजे करीब घर पर आया और विवाद करने लगा तो इनकी माह ने बीच मेरा भाई ने बीच बचा कुरने का प्रयास किया। इसने गोली मार दी, उनके कान के पास सिर में लगी है। उनकी डैथ हो गई है। और जो रज्जो है उसके चेस्ट में लेफ्ट तरफ गोली मारी है। वो हस्पिटल में इलाज रहा था है। गटना की सुदना मिलने पर ततकाल पुलिस के सभी अधिकारी हों मोपे पहुच गया। एफसल अधिकारी दोरा गटना स्टल का एलेक्शन किया रहा। आँ बेदानिक कारवाई की जाकर अच्या वहत्या का प्राथ पंजीवत कर आरूपी की गरफतारी के लिए टीमेर अवाना कर दी गई है। जल्दी जल्दी आरूपी गरफतार जो जिस्टे फायर किया फायरां जिप्तकर अमानिय नीयालग समक पेश किया। पेढ़ना जे रात में गोली चली थी बहां केथ पर नागदेग ओटल के पास मैं चमीन अपनी वहां जे माँ बेटी तोनों सो रही थी वह पंड़ता था इसको राज़े को छोड़ दिया उसने मने कर दी घरमाग फाग लगा गया इसने मने कर दी मैं ते साथ नी रहना चा अचाती में माद के जहां सर्मागोली लगी तो निकल के स्पट भी ख़तम होगी मादो अभी कोई पताने साब है तो अभी तो वहीं लास पड़ी हुई यावी कोई कारभाई चल लेगी देगा अब है तो यहां उस्पीटल में इसको लेकर आया है मेरो इतनी जानकारी नही झालू उसफू आपने डहां के लोराई झालू आपाई लेकर पसमा के स загиб कोई झालू लेकर देगा है प injust elaboruste में है भी दो ञेसे पसमाň स्थिнок टू हैं अबंगяжजश किछीग प्राम भी तेम पसमा झालू परेग naw!